चलिए देखिए बोर्ड एग्जामिनेशन स्टैटिस्टिक्स में आए हुए लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, ठीक है ना? और <clears throat> जो लोग इसका रिकॉर्डिंग देख रहे होंगे तो इसका एक रिवीजन वीडियो आ चुका है जिसमें हमने एनसीईआरटी के सारे फॉर्मूले रिवाइज कराए हैं, ठीक है ना? आप चैनल पे सर्च कर सकते हो, ओके। अब चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ठीक है ना? तो देखो जरा, कह रहा है कि if the median of a series, तो देखो रिवीजन में मैंने एक फॉर्मूला आपको नहीं बताया था, पेज नंबर 286 अगर ओपन करोगे ना एनसीईआरटी में, सुन लो, ज्यादा टेंशन मत लो, मैं आपको बता देता हूँ। एक फॉर्मूला और था आपका जो कि इंपेरिकल फॉर्मूला कहलाता है। क्या कहलाता है? इंपेरिकल फॉर्मूला। इंपेरिकल फॉर्मूला क्या होता है? जो एक्सपेरिमेंट्स पे बेस होता है उसको हम इंपेरिकल फॉर्मूला बोलते हैं, ओके। तो पेज नंबर 286 अगर आप ओपन करोगे ना एनसीईआरटी में तो आपको एक फॉर्मूला मिलेगा। क्या फॉर्मूला है वो? देखो पता है मैं कैसे याद करता हूँ, वैसे ही आप याद कर लो, कभी नहीं भूलोगे। देखो मैं पता है ऐसे याद करता हूँ, एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है? मैं, मैं याद करता हूँ 32 मीडियन में मोड अकेला। क्या? 32 मीडियन में मोड अकेला। हाँ, अब देखो ये क्या बात हो गई है ना, बस यही मैं याद कर लेता हूँ, मुझे याद हो जाता है, ठीक है ना। 32 मीडियन, क्योंकि बहुत भूल जाते हैं ना वाला फॉर्मूला। 32 मीडियन में मोड अकेला। अब ये क्या बात कर दे रहे हो? देखो बहुत आसान है, कुछ नहीं करना आपको, क्या लिखना है? मीडियन। बहुत सिली सी ट्रिक है, बट आप समझो जरा। 32 मीडियन है, है ना, तो आप क्या करो, इक्वल टू यहाँ लगा दो और मीडियन के सामने 3 से मल्टीप्लाई कर दो, तो और यहाँ लिख दो 2, हो गया ना, 32 मीडियन में मोड अकेला, है ना, समझ रहे हो ना। तो ध्यान से चेक करो, यहाँ पे देखो मोड अकेला करना है आपको, मोड अकेला, ठीक। तो कुछ मत करो, यहाँ प्लस लगा के मोड को अकेले लिख दो, ठीक है ना, ठीक। और यहाँ मीन लिख दोगे। तीन ही तरीके की सेंट्रल टेंडेंसी होती है, समझ गए होगे अब तो, ठीक है। 32 मीडियन में मोड अकेला, तो 3 मीडियन है ना, मोड बेचारा अकेला है, मोड में किसी से मल्टीप्लाई नहीं है, और प्लस 2 इंटू मीडियन, तो बस ये फॉर्मूला होता है, 3 into median is equals to, इस, इसका मतलब समझते हो ना क्या होता है, 3 मीडियन का मतलब 3 into median is equals to mode plus 2 times mean, बस खत्म। अब सवाल पढ़ लो आके, ठीक। और देखो ये वाले फॉर्मूला पे ना बोर्ड एग्जामिनेशन में क्वेश्चन जरूर आएगा, ध्यान रखिएगा। 32 मीडियन में मोड अकेला। अब पढ़ो क्वेश्चन, कह रहा है if the median of a series, हाँ हाँ वही चीज है। अब देखो जरा, कह रहा है if the median of a series exceeds the mean by 3। अब ध्यान रखो जरा, कह रहा है कि जो मीडियन है ना किसी सीरीज का, अरे सीरीज कोई होगी ना ऑब्जर्वेशंस की सीरीज, उसमें कह रहा है कि जो मीडियन है सीरीज का, ऑब्जर्वेशंस का जो मीडियन आपने निकाला वो मीन से 3 एक्सीड कर जाता है। मतलब according to the question, according to the question जो मीडियन है, जो मीडियन है, ध्यान दीजिएगा जरा, जो मीडियन है वो मीन से 3 एक्सीड कर जाता है। पढ़ लो ना, the median of a series exceeds the mean by 3, यानी कि बच्चों अगर हम मीन में क्या करेंगे, 3 ऐड कर देंगे, अब समझ में आई बात, तो हमको मीडियन मिल जाएगा। अब कोई बोलेगा ये फॉर्मूला है, नहीं भाई ये फॉर्मूला नहीं है, क्वेश्चन में गिवन है, ये क्वेश्चन में गिवन है। क्या गिवन है कि मीडियन हमको कब मिलता है, जब मीन में 3 एक्सीड कर देते हैं, यानी कि मीन में एक्सीड करने का मतलब ऐड कर देना, ओके। तो मीन में जब हम 3 ऐड कर देते हैं, ठीक है ना।
तो कह रहा है, कह रहा है कि find by what number the mode exceeds its mean. तो ये बताओ कि मोड मीन से कितना टाइम्स एक्सीड हो जाता है, तो ये हमको बताना है। यानी कि हमको एक तरीके से रिलेशन निकालना है किसके किसके बीच में, हमको रिलेशन निकालना है मोड और मीन के बीच में, सही है ना, मोड और मीन के बीच में रिलेशन निकालना है। तो बहुत आसान है, इस फॉर्मूले में आ जाओ, ठीक। तो फॉर्मूला क्या कहता है बताओ, फॉर्मूला क्या कहता है, फॉर्मूले में आ रहे हैं, ध्यान से चेक करना, फॉर्मूले में आ रहे हैं three into median is equals to, ध्यान से चेक करना, three into median is equals to mode plus two into mean, सही है ना। अब देखो ज्यादा टेंशन मत लो, कुछ नहीं करना, आपको क्वेश्चन में दिया तो भाई मीडियन की जगह आप क्या लिख सकते हो, मीन प्लस थ्री, सही है ना। तो ये वाला जो मीडियन लिखा है इसकी जगह अगर आप मीन प्लस थ्री लिख दोगे तो आपके पास इस इक्वेशन में क्या क्या बचेगा, मीन बचेगा, मोड बचेगा, बस मीडियन गायब हो जाएगा। तो आपको बस मीडियन गायब करना है, ठीक है ना। तो ध्यान से करो, थ्री इंटू और ये मीडियन का वैल्यू किसके टर्म्स में, मीडियन का वैल्यू मीन के टर्म्स में कितना हो जाएगा बताओ, मीडियन की जगह क्या लिखोगे, mean plus three, yes और no, Is equals to में क्या आ गया बताओ, इज इक्वल्स टू में हो गया मोड, है ना, और प्लस टू इंटू मीन।
Mean plus three.
बस अब उसने हमको किसके किसके बीच में रिलेशन पूछा था, कहता by what number the mode exceeds its mean. मतलब समझो, मतलब समझो भैया क्वेश्चन वो कह रहा है कि जो मोड है ना, जो मोड है ना वो मीन से कितने नंबर के द्वारा बढ़ जाता है, यहाँ यानी कि यहाँ पर कोई नंबर आएगा उस नंबर को आपको बताना है। तो मोड को अकेला कर लो और मीन को एक तरफ कर लो, अभी आंसर आ जाएगा आपका। देखो कैसे, समझो, देखो थ्री अंदर जाएगा तो क्या होगा यहाँ से थ्री इंटू मीन, भाई थ्री इंटू मीन, ठीक, और प्लस थ्री इंटू थ्री कितना होता है नाइन इज इक्वल्स टू, ये आ गया कितना मोड, राइट हैंड साइड में क्या आ गया आपके पास मोड और प्लस टू इंटू मीन, सही है ना। ओके, अब ध्यान दो जरा, ध्यान दो जरा, ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से चेक करो। टू इंटू मीन को अगर आप इधर लेके आओगे तो माइनस हो जाएगा थ्री इंटू मीन में, सही है। तो मैं इस तरीके से कर रहा हूं, देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या था, थ्री इंटू मीन था, बहुत ध्यान से चेक करना, बहुत ध्यान से। और टू इंटू मीन को मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके जाऊंगा तो माइनस हो जाएगा, मानते हो कि नहीं बताओ। ये वाला जो प्लस है, ये वाला जो प्लस है ये माइनस में हो जाएगा, हो जाएगा उधर जाके तो माइनस टू टाइम्स मीन हो जाएगा, ठीक। और इज इक्वल्स टू में क्या बचेगा, मोड यहाँ अकेला बच जाएगा, सही है। तो मोड यहाँ अकेला बच गया। अब ध्यान दो, थ्री इंटू मीन और माइनस टू इंटू मीन कितना बचेगा, वन इंटू मीन, भाई सही तो है, चेक कर लो। थ्री माइनस टू वन होता है, वन इंटू मीन का मतलब मीन बचेगा। अरे अगर भरोसा नहीं है तो मीन को कॉमन ले लो यहाँ से, ठीक। तो क्या बचेगा ब्रैकेट में, यहाँ थ्री बचेगा और माइनस में टू बचेगा, और इंटू में बाहर मीन हमने क्या करा, कॉमन ले लिया, ठीक। ओके, और अच्छा एक चीज मिस हो रही है, थोड़ा ध्यान देना, ये प्लस में नाइन भी तो लिखा था, समझो फिर से देखो, Three mean, so three into mean है ना, और टू इंटू मीन को हम राइट में ले गए तो टू के आगे क्या है प्लस, तो यहाँ आके क्या हो जाएगा माइनस टू इंटू मीन। और एक चीज का ध्यान देना है, एक चीज का ध्यान देना है भाई, एक चीज का ध्यान देना है, प्लस नाइन भी तो लिखा है ना लेफ्ट हैंड साइड, तो उसको तो ऐसे ही लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में, और राइट हैंड साइड में ये मोड अकेला बच जाएगा, ठीक है। अब ध्यान दो, यहाँ से आप कॉमन ले लो, क्या कॉमन लोगे, मीन को कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, फर्स्ट टर्म में थ्री और माइनस सेकंड टर्म में टू है ना, और इंटू में मीन चला गया बाहर ब्रैकेट के बाहर, और प्लस में बच गया नाइन, इज इक्वल्स टू क्या आ गया, मोड आ गया, सही है। ओके, अब देखो थ्री माइनस टू कितना होता है, वन होता है, तो वन और one into mean, one into mean और plus nine is equals to mode, सही है। अब एक बात बताओ, वन इंटू मीन कितना होता है, मीन भाई वन को मीन से मल्टीप्लाई करो तो मीन ही आ जाएगा, तो one into mean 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 plus nine is equals to mode, यानी कि मोड इज इक्वल्स टू क्या आ गया, मीन प्लस नाइन। अब यही मैं आपसे कह रहा था, बताओ अब बताओ देख के यहाँ से कि मोड मीन से कौन से नंबर के द्वारा एक्सीड कर जाता है, नाइन के द्वारा। तो इसने हमसे सवाल पूछा था ना कि बाय व्हाट नंबर, सो हम लिखेंगे आंसर इसका इस तरीके से, mode exceeds its mean by nine. Mode check कर लो ना, mode exceeds its mean by nine, mode जो है इस सीरीज के मीन से नाइन ज्यादा है। ओके, तो mode, mode exceeds the mean by the number nine, by nine, सही है। बताइए कोई डाउट है, कोई डाउट है? अब देखो जरा, इसमें ना अभी भी कुछ बच्चों को डाउट रहता है। क्या डाउट रहता है मैं आपको बता दूं। बच्चे सोचते हैं सर कोई वेरिएबल लेके इस क्वेश्चन को कर दो, एक्स एक्स मान के कर दो। हाँ भाई एक्स एक्स मान के कर दो ना। चलो मैं आपको एक्स मान के करके दिखाता हूँ। देखो समझो, अगर आपको बहुत सारे बच्चों को ये लैंग्वेज के फॉर्म में नहीं समझ में आता है तो आप इसमें एक्स मान के भी कर सकते हो। देखो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से। आप क्या करोगे यहाँ पर, आप बोलोगे क्वेश्चन में let us say that mean, जो मीन है उसको आप एक्स मान लो, ठीक है, मीन को एक्स मान लो ना भाई, क्या चला जाएगा, माना कि मीन कितना है एक्स है, यानी कि एक्स की जगह मीन और मीन की जगह एक्स लिख सकते हैं। अब according to the question, according to the question क्या कह रहा है पढ़ो, मीडियन जो है वो क्या है, median exceeds mean by three, mean by three, multiply मत कर देना थ्री से, mean, median exceeds mean by three का मतलब है कि थ्री ऐड करोगे मीन में तब आपको मीडियन मिलेगा, ठीक है ना। अब देखो जरा, तो यहाँ से मीडियन की वैल्यू भी एक्स के टर्म्स में आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी बताओ। मीडियन इज इक्वल्स टू, अब बताओ मीन को तुमने क्या माना है एक्स, तो ये ज्यादा आसान तरीका होता है, ठीक है। तो मीन की जगह तुम एक्स रख दो तो एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, सही है। तो मीडियन कितना हो गया एक्स प्लस थ्री। अब ये वाला फॉर्मूला लगा लो, ठीक, तो थर्टी टू मीडियन में मोड अकेला है ना, सो ये वाला फॉर्मूला कॉपी करके इधर ले आओ, चिपका दो यहाँ पे, अब वैल्यू रख दो, अभी तुम्हें आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चेक कर लो, ये क्या है थ्री इंटू मीडियन और ये क्या है टू इंटू मीन, है ना। अब देखो थ्री इंटू और ये मीडियन का वैल्यू रख दो, मीडियन कितना है बताओ एक्स प्लस थ्री, तो मीडियन की जगह तुमने क्या रखा x plus three is equals to में मोड है ना, अब तो सही है, प्लस टू इंटू और मीन की जगह कितना रखोगे बताओ, एक्स रखोगे, लो, ठीक। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, ये ज्यादा अच्छा तरीका है, three into x three x और प्लस थ्री थ्री का कितना होता है नाइन इज इक्वल्स टू में क्या आ गया मोड, सही है, और प्लस में two into x two x. अब बताओ ये तो लीनियर इक्वेशन का क्वेश्चन बन गया, ये तो आप कर लेते हो है ना, प्लस का टू एक्स इधर आएगा तो क्या हो जाएगा three x minus two x और प्लस में नाइन तो था ही लेफ्ट हैंड साइड है ना, और मोड यहाँ बेचारा अकेला बच जाएगा राइट हैंड साइड में, तो मोड बच गया अकेला, ठीक। अब बताओ three x minus two x one x, one x का मतलब x, x plus nine is equal to mode आ गया, सही है। और इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो क्या कि mode is equals to x plus nine, और नेक्स्ट स्टेप में क्या लिख सकते हो आप, मोड इज इक्वल्स टू, अब बताओ एक्स की जगह वापस क्या लिख सकते हो आप, एक्स की जगह आप मीन लिख सकते हो, तो एक्स की जगह आपने मीन लिखा। अब पूछोगे ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि हमें रिलेशन बताना है मोड और मीन के बीच में, तो मोड जो है वो मीन से नाइन एक्सीड कर जाता है। Okay, so this is your final answer. Okay, कर लीजिए।